नमस्कार दोस्तूं सुवागत है एक बार फिर से आप सभी का टुले टोक किये इस वीडियो में दोस्तूं राजस्तान ग्राम विकास अधिकारी की जो प्रारंपिक प्रिक्सा है वो 27-28 तारीक को चार सर्वों में होनी है RSM SSP ने एक नोटिस जारी किया था जिसमें बदाया था कि 19 दिसंबर को आपके जो एड्मिट कार्ड है वो जारी कर दिये जाएंगे अब RSM SSP जब भी एड्मिट कार्ड जारी करता है तो उसके दो लिंक आपको देखने को मिलते हैं आप दो तरीके से अपना एड्मिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं कैसे आपको एडमिट का डाउनलोड करना इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में जानकर देने वाला हूँ दोनु तरीकु से यहां पर दीखे सबसे पहले आपको rsmssb.rajistan.gov.in पर आना है और यह जो वेबसाइट आपको ओपन करनी है जो की rsmssb की ओपीसियल है इस वेबसाइट पर जैसे आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहां पर option मिल जाएगा recruitment advertisement का मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ यहां पर देखे option मिलेगा आपको recruitment advertisement का इसके बाद आगे से लोगे तो result का option मिलेगा इसके बाद यहां cornr में आपको news notification मिलेगा और finally आपको यहां पर admit card का option देखने को मिलेगा द्यान रखिएगा आपको desktop mode में रखना है आप mobile में अगर search कर रहे हो तो आपको desktop mode में रखना है यहाँ पर देखे इस पर admit card पर click करते हैं क्या इस link में जारी कर दिये गए हैं देखते हैं यहाँ पर नीचे आते हैं देखे admit card वाला जो page है वो open हो जाता है यहाँ नीचे आते हैं तो सबसे last में जो download admit card का option है वो direct recruitment of computer 2021 के exam का है तो यहाँ पर तो gram सेवक का जो admit card का link है वो नहीं दिखाई दे रहा है दूसरा तरीका है उससे check कर लेते हैं क्या पता वहाँ पर जारी किया गया हो दूसरा तरीका है कि आपको recruitment advertisement पर क्लिक करना है यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए आपको जाना है village development officer यानी video यानी gram विकास अधिकारी के apply online वाले option पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यह नया page open होकर यहाँ पर देखिए इस vacancy के बारे में detail से बताया गया है कि 3896 post है कब से कब कर application form बरे गए इसके बारे में detail से जानकरी दीगी है यहाँ पर जो advertisement है वो भी आप download कर सकते हैं और अपना application number भी आप check out कर सकते हैं यहाँ पर आप अपनी application देख सकते हैं और यहाँ पर देखिए get admit card था option मिल जाता है इस पर click करते हैं अगर जारी हो जाते है admit card तो यहाँ यह link open होगा लेकिन अभी तक जारी नहीं किये गए हैं आपको इंतिजार करना पड़ेगा I think अभी तक अगर admit card जारी नहीं हुए हैं तो admit card क्या होता है जब download किया जाते है website पर release किया जाते है link active किया जाता है उसमें थोड़ा time लग जाता है तो हो सकता है evening में साम को 4 से 5 बजे के आसपास आपको admit card देखने को मिल जाएंगे और यहाँ से सीधा आप admit card डाउनलोड कर पाएंगे आप जो अपना admit card है वो direct SSO ID के मादन से लोगिन करके भी डाउनलोड कर सकते हैं बागी दोस्तों जो भी नई अपडेट होगे आपको सबसे पहले में दे दूँगा जो लोग नए है चैनल पर वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले गल आइकन को प्रेस करके ओल कर क्लिक कर ले ताकि आने वाले हरी वीडियो की आपको notification मिलते रहे साथ ही दोस्तों आपने अवे तक हमारा टेलिग्राम चैनल जोइन नहीं किया तो जुरूर कीजिएगा टेलिग्राम चैनल का लिंक में आपको description box में भी आवाए thanks for watching बिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो से सिसमें तब तक के लिए सभी को जै हिंद